बढ़ते आगे और अब बात करेंगे योगी आदित्यनाथ की। प्राण प्रतिष्ठा पर उन्होंने एक ऐसी बात कह दी जो चर्चा में है। राम मंदिर का अपना एक लंबा इतिहास है। इसी इतिहास के पन्ने जब पलटे जाएंगे तो साल उन्नीस सौ नब्बे और उन्नीस सौ बयानवे का अध्याय भी दिखाई देगा। अब इसे राजनीतिक कहा जाए या धार्मिक, इसे देखने के लिए हर किसी का अपना नजरिया है। प्राण प्रतिष्ठा समारोह में जब साध्वी ऋतंभरा और उमा भारती सामने आई तो आंखों से आंसू छलक आए। दरअसल इन दोनों ने राम मंदिर आंदोलन में अहम भूमिका निभाई थी। जिन आंखों से आज आंसू निकले, उन्हीं आंखों ने कई दशक पहले राम जन्मभूमि पर मंदिर निर्माण का सपना देखा था। आज ये सपना हकीकत में आकार ले चुका है। उमा भारती और साध्वी ऋतंभरा दोनों ने उन्नीस सौ बयानवे की घटना को प्रत्यक्ष रूप से अनुभव किया है। इसी तरह के कई और विशेष लोग भी थे जो आज की तस्वीरों को अयोध्या पहुंचकर या घर बैठकर टीवी पर देख रहे थे। इन्हीं लोगों के नाम सीएम योगी ने मंच से एक संदेश दिया। इस संदेश के मायने राजनीतिक हैं और धार्मिक भी। सुनिए और समझिए।
निश्चिंत रहिए, प्रभु राम की कृपा से अब कोई अयोध्या की परिक्रमा में बाधा नहीं बन पाएगा। अयोध्या की गलियों में अब गोलियों की गड़गड़ाहट नहीं होगी, कर्फ्यू नहीं लगेगा, अपितु यहां दीपोत्सव, रामोत्सव और यहां की गलियों में श्री राम नाम संकीर्तन से यहां की गलियां गूंजायमान होंगी, क्योंकि अवधपुरी का मैं रामलला का विराजना राम राज्य की स्थापना की उद्घोषणा भी है।
यूपी के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने इन शब्दों के जरिए बहुत कुछ समझाने की कोशिश की है। सीधे सीधे कहूं तो उन्होंने कार सेवकों पर गोली चलवाने वाली तत्कालीन मुलायम सरकार और अयोध्या पहुंचने वाले लोगों पर पुष्प वर्षा करवाने वाली बीजेपी की सरकार की तुलना की है। इस मंच से उन्होंने कई और संदेश भी दिए। एक संदेश यह भी था कि इस मंदिर के निर्माण के पीछे ना जाने कितनी सदियों का संकल्प है और ना जाने कितनी पीढ़ियों का संघर्ष है।
जिस अयोध्या को अवनी की अमरावती और धरती का वैकुंठ कहा गया, वह सदियों तक अभिशप्त थी, उपेक्षित रही, सुनियोजित तिरस्कार झेलती रही। अपनी ही भूमि पर सनातन आस्था पददलित होती रही, चोटिल होती रही, किंतु राम का जीवन हमें संयम की शिक्षा देता है और भारतीय समाज ने संयम बनाए रखा। लेकिन हर एक दिन के साथ ही हमारा संकल्प और भी दृढ़ होता गया। और आज देखिए, पूरी दुनिया अयोध्या के वैभव को निभा रही है। हर कोई अयोध्या आने को आतुर है।
भले ही आज सीएम योगी आदित्यनाथ आनंदित हो, आह्लादित हो, राम भक्ति में डूबे हो, लेकिन मन के कोने में वो टीस आज भी बरकरार है जो कई सालों से चुभ रही थी। दर्द इस बात का कि किसी राष्ट्र के बहुसंख्यक समाज को अपने ही देश में अपने ही आराध्य की जन्मस्थली पर मंदिर निर्माण के लिए इतने सालों तक संघर्ष भला क्यों करना पड़ा। आज सीएम योगी जब अयोध्या के मंच पर थे तो इसका खास तौर पर जिक्र किया, यह भी बताया कि राम मंदिर के लिए कोई एक समाज या एक वर्ग नहीं खड़ा था, बल्कि इस मंदिर का निर्माण तो समूचे हिंदुस्तान का सपना था।
श्री राम जन्मभूमि संभवतः विश्व में पहला ऐसा अनूठा प्रकरण होगा जिसमें किसी राष्ट्र के बहुसंख्यक समाज ने अपने ही देश में अपने आराध्य की जन्मस्थली पर मंदिर निर्माण के लिए इतने वर्षों तक और इतने स्तरों पर लड़ाई लड़ी हो। संतों, सन्यासियों, पुजारियों, नागाओं, निहंगों, बुद्धिजीवियों, राजनेताओं, जनजातियों सहित समाज के हर वर्ग ने जाति पाति, विचार दर्शन, उपासना पद्धति से ऊपर उठ करके राम काज के लिए स्वयं को उत्सर्ग किया।
राम मंदिर की नींव बाकी मंदिरों की तरह साधारण नहीं है। इसमें प्रतीक्षा की मिट्टी है, धैर्य की ईंट है, त्याग के पत्थर है और कारसेवकों का लहू है। अगर अयोध्या के राम जन्मभूमि से हिंदुस्तान का स्वाभिमान जुड़ा था तो सियासी तौर पर भारतीय जनता पार्टी का संकल्प भी जुड़ा था। तभी तो तरह तरह के नारे उछाले गए, जैसे सौगंध राम की खाते हैं हम मंदिर वहीं बनाएंगे। बाद में एक नया नारा भी आया जिसमें कहा गया रामलला हम आएंगे मंदिर वहीं बनाएंगे। और आज जब मंदिर बनकर तैयार हुआ है तो ऐसे नारा लगाने वालों को और इस नारे पर सवाल उठाने वालों को, दोनों को ही योगी आदित्यनाथ ने एक संदेश दिया।
वह शुभ अवसर आ ही गया जब कोटि कोटि आस्थावानों के त्याग और तप को पूर्णता प्राप्त हो रही है। आज आत्मा प्रफुल्लित है इस बात से कि मंदिर वही बना है जहां बनाने का संकल्प लिया था। संकल्प और साधना की सिद्धि के लिए हमारी प्रतीक्षा की इस समाप्ति के लिए और संकल्प की पूर्णता के लिए आदरणीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी का हृदय से आभार और अभिनंदन।
जैसे ही घड़ी का कांटा दोपहर ढाई पे आए, बबीता जी का दिल सास बहू साजिश के लिए मचल जाए।
और ये है इनकी बहू। पूरे दिन ऑफिस की टेंशन हो जाए गॉन जब ये करें अपना फेवरेट शो फ्री टाइम पे ऑन। इनकी तरह आप भी देखें अपना फेवरेट शो अपने टाइम पर और डाउनलोड कीजिए एबीपी लाइव ऐप अपने स्मार्ट टीवी पर।
एबीपी न्यूज़ आपको रखे आगे।